Hello students, चलिए स्टार्ट करते हैं miscellaneous exercise on chapter number 5 का क्वेश्चन नंबर 22 देखते हैं क्या है। If y equal to this determinant, हमें y जो है इस डिटर्मिनेंट की फॉर्म में दे रखा है function, then prove that dy by dx equal to this। तो dy by dx इसके इक्वल होगा, ये हमने प्रूव करना है। अब भाई इसको डायरेक्टली तो हम डिफ्रेंशिएट करके नहीं लिख सकते क्योंकि यहाँ पे LMN का हमें नहीं पता कांस्टेंट है या क्या है, कहीं आप इनका डेरिवेटिव करो जीरो लिख दो, बट हम कैसे करेंगे। सबसे पहले देखो हमें डिटर्मिनेंट क्या दे रखा है, y equal to determinant fx gx hx, और यहां पे फंक्शन क्या है LMN ABC, ये हमें दे रखा है। तो यहां पे डिफरेंशिएशन करने से पहले आप क्या करो, इस डिटर्मिनेंट को सोल्व आउट कर लो। LMN ABC क्या है, कांस्टेंट टर्म है, अगर डिफरेंशिएशन डायरेक्ट करेंगे तो ये तो जीरो हो जाएगा, इसके इक्वल नहीं आएगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सिंप्लीफाई करो, y equal to क्या हो, कैसे होता है simplify determinant, fx into ये कट गया ये कट गया, इसकी इससे मल्टीप्लाई इसकी इससे, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा MN B और C, ऐसे तो लिखा जाता है। फिर क्या आएगा माइनस साइन, सेकंड फंक्शन क्या है gx, इसको कैसे लिखा जाएगा, ये लाइन कट गई ये कट गई, LNAC LNA और C। फिर यहां पे क्या आ गया प्लस का साइन hx into ये लाइन कट गई ये कट गई, तो यहां पे क्या आ गया LMAB। अब आप सोचोगे सर ऐसा क्यों किया आपने, क्यों किया बच्चों, ध्यान से देखो। अगर मैं इसका यहां पे dy by dx करता, fx का f dash x हो जाता, gx का g dash x हो जाता, hx का h dash x हो जाता, पहली जो हमारी रो थी वो आ जाती, LMN का ABC का करता मैं 0 0 बन जाता, तो होगा नहीं आंसर हमारा प्रूफ। मैंने अब क्या किया, इसको डिटर्मिनेंट की फॉर्म में सिंप्लीफाई करके y function बना लिया। अब देखो ये वेरिएबल है, इसके साथ ये कांस्टेंट है, तो ये सारा वेरिएबल माना जाएगा। अब इसका डिफरेंशिएशन कर लो, डिफरेंशिएशन, तो यहां पे dy by dx equal to क्या हो जाएगा, fx का क्या हो जाएगा f dash x, और ये जो फंक्शन है ये एज it is जिसके साथ चिपका रहेगा MNBC, minus gx का क्या हो जाएगा g dash x, और इसको क्या लिख सकता हूं मैं LNAC, plus में hx का क्या हो सकता है h dash x, और ये क्या रहेगा LMAB रहेगा या नहीं रहेगा, हो गया डेरिवेटिव। देखो अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करके लिख लो, dy by dx equal to, अगर इस कंडीशन को मैं डिटर्मिनेंट की फॉर्म में लिखना चाहूं तो क्या आएगा ये f dash x g dash x h dash x, reverse process, reverse osmosis लगा दिया हमने, <laughs> इससे ये आया था इससे ये आ जाएगा, तो यहां पे क्या आ जाएगा, ये हमारे क्या आ जाएंगे as it is LMN और ABC, ये हो गया डेरिवेटिव, हेंस प्रूव्ड। समझ में आ गई बात। देखो इससे हमने ये बनाया था, इसका डेरिवेटिव कर लिया ये आ गया, इससे वापिस हमने ये बना दिया डिटर्मिनेंट, बस ये काम करना था हमें। क्लियर हो गई बात, कोई दिक्कत नहीं होगी। चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और ज्यादा से ज्यादा शेयर करना। आपका अपना channel Nexa classes. Thank you students.